और ये यहीं से खाना इसने स्टार्ट कर दिया मतलब है। और लगभग तीन चार पाँच बर्ड आ चुके हैं। मतलब तो चलते हैं फटाक से कॉलोनी के अंदर।
और ये यहाँ रखी है मेथी की भाजी। और इन्हें देखिए यहाँ पर कैसा बाहर आ गए हैं। कुछ नया खाने को मिलेगा तो जाली पर आकर चिपक गए और हमारे बर्ड्स काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड आप देख सकते हैं।
सो हेलो गाइज़ मैं हूँ रोहित गुप्ता भोपाल से और वेलकम करता हूँ आपका आपके और हमारे इस YouTube channel Bhopali birds lovers में दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, आज हम अपने बर्ड्स को प्रोवाइड करने वाले हैं ये मेथी की भाजी और देख सकते हैं आप कितने ज़्यादा एक्साइटेड है हमारे बर्ड्स इस मेथी की भाजी को खाने के लिए। आप यहाँ पर देखिए, मैं आकर बस यहाँ पर खड़ा हूँ, मेरे हाथ में मेथी की भाजी है और ये देखिए कितने ज़्यादा ही एक्टिव हो चुके हैं और पूरे के पूरे आकर यहाँ पर चिपक गए हैं। इसलिए आ चुके हैं पास में कि इन्हें जल्दी से जल्दी मेथी की भाजी दे दूँ। हो सकता है मैं इनको यहीं पर ही प्रोवाइड करूँ। ये देखिए, ये यहीं पर ही मैंने इसको मेथी की भाजी प्रोवाइड करी, आप देख पा रहे होंगे। और ये यहीं से खाना इसने स्टार्ट कर दिया मतलब कि अभी जाली के ये अंदर है और हम लोग जाली के बाहर हैं। मुझे ऐसा बिल्कुल भी अनुमान नहीं था कि इतनी जल्दी ये मेथी की भाजी इस तरह से खाने लगेंगे। ये देखिए दोस्तों आप, मेरे हाथ में मेथी की भाजी और कितने जल्दी इसको खाना स्टार्ट इन्होंने कर दिया है। और लगभग तीन चार पाँच बर्ड आ चुके हैं, मतलब बहुत सारे बर्ड हैं। अब आप सोच सकते हैं ये कितने ज़्यादा तेज़ी से इस मेथी की भाजी को खाने वाले हैं। तो चलते हैं फटाक से कॉलोनी के अंदर। ये तो पहली बार मेरे साथ हुआ है कि कॉलोनी के बाहर से ही बर्ड्स ने जो है कुछ मैंने प्रोवाइड करा हो खाने के लिए और इतने जल्दी वो खाने लगे हो। चलिए चलते हैं फटाफट से कॉलोनी के अंदर।
और गाइस जैसा कि मैंने आपको बताया कि हम जो है कॉलोनी के अंदर जा रहे हैं, पर अब ये बर्ड्स यहाँ पर बैठे हैं तो इनको उड़ाना भी पड़ेगा, वरना जैसे ही मैं गेट खोलूँगा तो ये यहाँ से बाहर आ सकते हैं। तो फटाफट से पहले इनको उड़ाकर उस तरफ़ कर देते हैं, थोड़ा सा डराकर, जिससे कि सब उधर चले जाएँ। अब देखिए सब उधर चले जा चुके हैं, पर फिर भी इधर आ सकते हैं तो बहुत जल्दी से हमें अंदर चलना पड़ेगा दोस्तों, क्योंकि यहाँ से ये बर्ड जो है अंदर से बाहर भी आ सकते हैं इस मेथी की भाजी को केवल खाने के लिए। तो ये देखिए दोस्तों, फटाफट से अंदर आ गए हैं। यहाँ हमने गेट फटाक से लगा दिया है दोस्तों, ये गेट लग गया है और मेरे हाथ में है ये मेथी की भाजी। सामने बैठे हुए हमारे बर्ड्स, पर इनको दोस्तों प्रोवाइड करने के पहले एक चीज़ हमें कॉलोनी में करनी थी जो कि हमने दाना पानी निकाल दिया था। तो पानी बस हम रख देते हैं और साथ ही साथ सामने आप ये एक पेयर बर्ड देख रहे होंगे, इसके अंडे अभी हमने फेंक दिए थे, तो इसको भी बाहर रिलीज़ करते हैं दोस्तों, इसलिए बाहर रिलीज़ करना पड़ेगा क्योंकि अब ये बाहर ही ब्रीडिंग करेगा दोस्तों, ये वाला पेयर भी अंदर ब्रीडिंग अब इससे नहीं लेंगे, अंडे थे इसलिए हमने इसको अंदर रख कर रखा था। और ये रही मेथी की भाजी, तो फटाफट से काम करते हैं, ये मेथी की भाजी को यहाँ पर प्रोवाइड करके ये गेट को भी खोल देते हैं। तो ये जो है यहाँ से ये लोग भी बाहर आ जाएंगे। ये गेट हमने पूरा तरह से खोल दिया है, ये देखिए दोस्तों ये गेट भी खुल गया है, ये ऊपर बैठा हुआ है पेयर। और ये रखी हमने यहाँ पर मेथी की भाजी दोस्तों। और यहाँ से हम जो है थोड़ा सा दूर होकर अब बैठ जाते हैं और वीडियो जो है शूट करने की कोशिश करते हैं। यहाँ से देखिए आप, मैं थोड़ा सा दूर आकर ही बैठा हूँ और आप देखिए किस तरह से वो वाला पेयर भी देखिए बाहर ही आने वाला है, मुझे लग रहा है ये वाला पेयर देखिए बाहर आ जाएगा और बिल्कुल से बाहर आना चाहिए। मैं इसको निकालने की अलग से सोच रहा था पर वो खुद ही आ गया। ये देखिए ये मेल आ गया है और अब जो है फीमेल जो है बस वहाँ लटकी हुई है, वो भी आने वाली है क्योंकि पूरे बर्ड हमारे यहाँ उतर कर आ चुके हैं। ये देखिए उधर कोने से बाहर आने की कोशिश कर रही है, उसे रास्ता नहीं मिल रहा है फीमेल को। देखिए आप, बस वो भी बाहर आ ही जाएगी, उसको अगर सही रास्ता दिख जाएगा तो। ये देखिए थोड़ा सा डर रही है वो फीमेल, कहाँ से बाहर आना उसे समझ में नहीं आ रहा। ये देखिए अब मुझे लग रहा है आ जाना चाहिए बाहर, और ये आ गई है हमारी वो फीमेल भी बाहर। तो ये पेयर भी हमने दोस्तों बाहर कर दिया है और लगभग हमारे पूरे बर्ड देख सकते हैं आप ऊपर से नीचे उतर कर आ चुके हैं। तो आज का ये वीडियो इसलिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है। अब मैं आपको इसके फ़ायदे गिनवाता हूँ दोस्तों मेथी की भाजी को प्रोवाइड करने के। जैसे ही आप सर्दी स्टार्ट होती है गाइज़, तो सॉफ्ट फूड के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट फूड हमारा होता है मेथी की भाजी। ये अगर आप अपने बर्ड्स को प्रोवाइड कर रहे हैं तो इससे ये होगा कि आपके बर्ड्स के मोशन बहुत अच्छे बने रहेंगे। मतलब कि जो उनको अगर कोई शिकायत आ रही होगी मोशन में, वो इस चीज़ से हैंडल होती है। और सबसे मेन चीज़ ये है कि मेथी की भाजी की तासीर जो होती है वो होती है गर्म। गर्म से मतलब ये है दोस्तों मेरा कि ये जो जब इसे खाते हैं तो इनके शरीर में जो है दोस्तों गर्मी जो रहती है वो प्रॉपरली बनी रहती है और इस गर्मी के कारण आपके बर्ड जो है सर्दी में भी नहीं आते हैं, ब्रीडिंग काफ़ी अच्छी करते हैं। और ग्रीन फूड के तौर पर आपको एक फूड तो देना ही पड़ता है हफ्ते में एक से दो बार तक के। तो मैं चाहूँगा कि आप मेथी की भाजी इसलिए प्रोवाइड करें क्योंकि मेथी की भाजी जो होती है दोस्तों वो पालक के तासीर में सही होती है। मतलब पालक की जो तासीर होती है वो कहीं ना कहीं ठंडी होती है या फिर पालक ठंडा करता है।
वैसे अगर आप सही क्वांटिटी में पालक भी दे रहे हैं तो उससे दिक्कत नहीं होगी। डिपेंड ये करता है कि आप क्वांटिटी क्या प्रोवाइड कर रहे हैं। मतलब इनको अगर हम कोई भी सॉफ्ट फूड प्रोवाइड करते हैं तो हमेशा मैं आपसे कहता हूँ कि उसके लिए आपको जो है इन्हें 10 से 15 मिनट या 20-25 मिनट जब तक ये उसे पूरी तरह से खा लें और जो बच जाए आप उसको निकाल कर फेंक सकते हैं। मतलब टोटली आपको रखना नहीं है वहीं पर सुबह से शाम तक के लिए। बस क्वान्टिटी यही डिपेंड करती है कि आप सुबह से शाम तक ना रखें, 10 से 15 मिनट में आप उसे निकाल लें और आपके पास जितने बर्ड हैं आप उस हिसाब से ही प्रोवाइड करें।
तो बस हमने जितनी प्रोवाइड करी है और देख लीजिए आप यहाँ पर हमारे पास दस पेयर के लगभग बर्ड हैं, तो ये इसे खा लेंगे और अब कितनी देर में ज़्यादा से ज़्यादा दस से पंद्रह मिनट के लिए हम इनको यहाँ पर छोड़ेंगे। ज़्यादा समय के लिए हम इनको यहाँ पर इसलिए भी नहीं छोड़,
क्योंकि भले ही मेथी की तासीर गर्म होती है पर अगर उसके बाद भी हम इसे प्रोवाइड करते हैं और ज़्यादा समय के लिए छोड़ते हैं तो उससे ये होगा कि ये इसको खाकर भी बीमार पड़ सकते हैं। मतलब कि एक सही टाइम और सही क्वांटिटी डिपेंड करेगी आपके बर्ड्स के लिए कि आपके बर्ड्स हेल्दी रहेंगे या फिर नहीं रहेंगे। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है।
शाम को और सुबह ना देते हुए इसे दोपहर में प्रोवाइड करिए, जब हल्की हल्की धूप होती है, गुनगुनी धूप जिसे हम बोलते हैं। तो इस समय पर बर्ड जो रहता है काफ़ी ज़्यादा एक्टिव भी रहते हैं और खाने के लिए देख सकते हैं आप कितने उत्सुकता से ये इस तरह से इस मेथी की भाजी को खाते भी हैं। और साथ ही साथ इनको प्रोवाइड करने का जो तरीका मैंने आपको बताया कि दाना पानी को सबसे पहले आप निकाल दीजिए, देन उसके बाद जब आप इसे प्रोवाइड करेंगे दाना पानी निकालने के बाद, तो काफ़ी ज़बरदस्त तरीके की ब्रीडिंग आपकी कॉलोनी में होने वाली है और इससे आपके बर्ड्स को नुकसान भी नहीं होगा।
सो गाइज़ ये था आज का हमारा इन्फॉर्मेटिव वीडियो और एक दो दिन में हमारे कॉलोनी के अंदर बहुत सारे बर्ड्स और आने वाले हैं ऐसा आ, मुझे अनुमान है, क्योंकि हमारे एक भाई से जिनसे बात चल रही है वो कह रहे हैं कि सर बहुत जल्दी हम आपको बर्ड्स प्रोवाइड कर देंगे। तो इस कॉलोनी के अंदर फिर और भी बर्ड्स का ढेर लग जाएगा, यहाँ पर भी हम ढेर सारी मटकियाँ लगा देंगे। और ये बर्ड्स को दोस्तों अगर आप मेथी की भाजी प्रोवाइड कर रहे हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। अगर आपके बर्ड मेथी की भाजी नहीं खाते हैं तो उसके लिए मैं आपको एक ट्रिक जो है हमेशा बताता हूँ, वो ट्रिक बता दे रहा हूँ आपको, कुछ भी नहीं करना है, बस दो से तीन घंटे के लिए दाना निकाल देना है, पानी निकाल देना है, उसके बाद ये चीज़ प्रोवाइड करनी है। तो आपके बर्ड जो है बड़े ही शौक से खाएंगे। और देख लीजिए मेरे बर्ड तो खा ही रहे हैं दोस्तों, अभी अगर मैं दाना पानी भी रख दूंगा उसके बाद भी ये जो है मेथी की भाजी को ही खाएंगे, क्योंकि एक इनकी हैबिट हमने बना ली है। आप भी हैबिट बनाइए, अपने बर्ड्स को खिलाइए। किस शहर से आप हमारा ये वीडियो देख रहे हैं हमें कमेंट करके बताइए, हमारा वीडियो आपको कैसा लगता है ये भी कमेंट करके बताइए। मिलते हैं फिर इसी अगले इन्फॉर्मेटिव टॉपिक के साथ, तब तक के लिए thank you guys.